क्यों तुम्हें मिस है क्या? क्योंकि वो आंसर और या सोल्यूशन कैसे निकाला गया है, उन्हीं सारे स्टेप्स को लिख के निकाला गया है जो बेसिक्स तुमने पढ़े हैं। तो तुम्हें बेसिक्स पता है तो, तो तुम तो सोचोगे हाँ ये सही तो लिखा है, लेकिन तुम क्या मिस कर रहे हो, उन्हीं स्टेप्स को तुम नहीं अप्लाई कर पा रहे हो, बेसिक अप्लाई करके उन्हीं स्टेप्स को तुम नहीं लिख पा रहे हो, और एग्जाम में कोई बुक नहीं या कोई सोल्यूशन बुक नहीं होगी कि देख के समझ जाओगे कि ऐसे करना है। बेसिक तुम्हें सब पता होते हैं, एप्लीकेशन इज मिसिंग। तो एनालॉग में ऐसा नहीं होगा, टेंशन ना लो, एकदम नेक्स्ट लेवल की क्लैरिटी ला दूंगा। ये दोनों कैरेक्टरिस्टिक बताओ एकदम प्यार से समझ में आ गई कि नहीं? ऐसी कैरेक्टरिस्टिक कभी होगी इस फॉर्म में या इस फॉर्म में तो एकदम एग्जैक्टली कर लोगे कि नहीं, एग्जैक्टली कर लोगे कि नहीं बेहतरीन तरीके से, है ना। <clears throat> अब पंकज सर आज तुम लोगों की क्लास लगाएंगे, है ना, कह दूंगा नेटवर्क थियरी इन लोगों को केवीएल केसीएल बताइए ये क्या कर रहे हैं बच्चे, है ना, इनकी क्लास लगाइए। इतने अच्छे से पढ़ाया होगा सर ने, मुझे पता है, वो बेसिक्स बहुत अच्छे से पढ़ाते हैं। नेटवर्क थियरी बहुत ही बेसिक और बहुत ब्यूटीफुल सब्जेक्ट है ना। आज फोड़ देंगे सबको, हाँ बिल्कुल फोड़ेंगे, है ना। क्लियर हो गया कि नहीं यहाँ सब बता दो अच्छे से, एकदम क्रिस्टल क्लियर हो गया। ये कैरेक्टरिस्टिक आएगी, है ना, ये कैरेक्टरिस्टिक आएगी, है ना, बिल्कुल, है ना। तो एकदम बेसिक सा एक तरह से नेटवर्क थियरी का क्वेश्चन हमने दो किया, लेकिन क्या है ये जो दोनों कैरेक्टरिस्टिक आपने देखी, यही कैरेक्टरिस्टिक है किसकी, यही आपके डायोड की कैरेक्टरिस्टिक होती है, डायोड की। तो पहले डायोड का एकदम प्रैक्टिकल कैरेक्टरिस्टिक पढ़ेंगे कल। प्रैक्टिकल कैरेक्टरिस्टिक पढ़ने के बाद उसका कैसे हम मतलब अप्रोक्सीमेशन करते हैं, तो ये लीनियर कैरेक्टरिस्टिक ये वाली मिलती है, इसको फिर से आइडियल में बदलते हैं तो ये वाली मिलती है, इसको और ज्यादा आइडियल कर देते हैं तो यही चीज शिफ्ट होके यहां हो जाती है। तो तीन से चार कैरेक्टरिस्टिक आती हैं डायोड में। तो डायोड की कैरेक्टरिस्टिक समझना, उसका इंटरप्रिटेशन करना, उसको फिर इक्वेशन के फॉर्म में डालना, ये सब लिंक होना चाहिए ताकि आपको किसी फॉर्म में क्वेश्चन आए, you should be able to solve it, है ना। हाँ क्लियर। सर जी यूपीपीसीएल के लिए ठीक है क्या? यूपीपीसीएल के लिए, ए एग्जाम के लिए आप पढ़ सकते हो, जे एग्जाम के लिए तो I don't think कि इतने की जरूरत पड़ेगी। ए एग्जाम के लिए आपको ये हेल्प करेगा। आज डांट तो बिल्कुल खाने को मिलेगी, ठीक है ना। तो आप बताओ क्लास कैसी लगी आपको, पहली क्लास है ना एनालॉग की कैसी लगी? क्योंकि देखो आपका फीडबैक, आपको कोई चीज़ और कितने बेटर तरीके से समझाई जा सकती ताकि आप कनेक्ट करो किसी सब्जेक्ट से, वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है एक टीचर के लिए, मेरे लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, so that I can improve upon, है ना। कौन सी चीज़ें हैं जो मैं और ऐड करूं मेरे बच्चों को और अच्छे से समझ में आए, बच्चे और लिंक करें, कनेक्ट करें। सब्जेक्ट से एक बार आप कनेक्ट हो जाओगे तो आपको सब्जेक्ट अच्छे से आएगी आएगी, आपको प्यार हो जाएगा जिस सब्जेक्ट से, वो आपको खुद पढ़ने का मन करेगा। सेड्रा स्मिथ खोल के खुद ही पढ़ने लगोगे, आप नीमैन खोल के खुद ही पढ़ने लगोगे, है ना, इतना अच्छा लगने लगेगा। तो वो इंटरेस्ट जगाना भी मतलब एज ए टीचर मेरा काम है। बाकी एग्जाम ओरिएंटेड तो मैं पढ़ाऊंगा ही, भाई आप एग्जाम की तैयारी कराओ तो ऑब्वियसली एग्जाम ओरिएंटेड तो मैं पढ़ाऊंगा, but I will be try to more as as interesting as possible, है ना। तो जितना इंटरेस्टिंग हो सकता है मैं वो आपको उसमें लाने की कोशिश करूंगा, है ना, ठीक है। अस्मिता, हाँ बिल्कुल सही, एग्जैक्टली टू वोल्ट पे जीरो होगा बेटा, समझा चुका हूँ। यही सब तो छोटे छोटे पॉइंट्स होते हैं जो आपको लगता है सर कैरेक्टरिस्टिक में तो दिख रहा है टू वोल्ट पे कुछ करंट होगी, सप्लाई वोल्टेज अगर टू वोल्ट होगा एग्जैक्टली तो करंट नहीं फ्लो हो सकती, टू से ज्यादा होना पड़ेगा, इसकी रिक्वायरमेंट टू वोल्ट है, लेकिन अगर उतने की ही लगाओगे तो करंट नहीं फ्लो होगी, उससे कुछ ज्यादा लगाओगे तब करंट फ्लो होना शुरू होगी, क्योंकि टू वोल्ट तो इसी को चाहिए अकेले, पिछले केस की बात कर रहा हूं, ये टू वोल्ट खा जाएगा, बाकी बचा वोल्टेज इसके क्रॉस आएगा और उसी के अकॉर्डिंग करंट आएगी, ये मैं समझा चुका हूं, ठीक है ना। बहुत अच्छा। ऐप का प्लीज, हाँ ऐप का इशू सॉल्व हो जाएगा बेटा, टेंशन ना लो। कुछ पता नहीं बग्स आ गए थे, कई बार डेवलपमेंट करने पे कोई अपडेट करो अच्छे के लिए तो वो कई बार ही उल्टा हो जाता है ना। So we are trying our level best, ऐसा नहीं है, हमें खुद पता है कि आप लोगों का भाई एक एक दिन कीमती है, एक एक घंटे कीमती है, एक एक मिनट कीमती है। So we also trying to be as active as possible कि उसको सॉल्व कराने के लिए ना। हमारी टीम मतलब पंकज सर पर्सनली इन्वॉल्व हैं उसमें, रोज़ मतलब ऐप का क्या अपडेट हुआ, कल भी जैसे मेरी बात हुई थी तो सर ने कहा कि यूट्यूब पे ही सर क्लास होगी, उसको पहले एक बार एकदम श्योर हो लेते हैं कि एकदम प्रॉपर चल रहा है तभी, नहीं तो बीच बीच में ऐप पे रुकता है तो वो ज़्यादा बच्चों के लिए इरिटेटिंग हो जाता है, टीचर के लिए भी हो जाता है जो क्लास ले रहा है, बीच बीच में फ्लो रुक जाता है। तो हम पूरी टीम लगी हुई है टेक्निकल साइड की कि हाँ जितना जल्दी हो सके। अब थर्ड पार्टी ऐप है, अब वो थर्ड पार्टी उसको करने में थोड़ा सा टाइम लगता है, थोड़ा सा आप लोग समझिएगा, ठीक है ना। हम लोगों का सब कुछ इन हाउस नहीं है, we are in developing phase, है ना। सो, लेकिन जल्दी ही सॉल्व हो जाएगा, ये श्योर है। अनिल कुमार सिंह, ओके अनिल कुमार सिंह, आप बेटा कुछ नहीं हो, आप बहुत समझदार हो, आराम से पढ़ाई करो, ऐसी लैंग्वेज का प्रयोग ना करो जो आपको मतलब पब्लिक प्लेटफॉर्म पे नहीं करनी चाहिए, नहीं तो आप ही बेवकूफ़ लगोगे, दूसरा नहीं। वो आप अपना कैरेक्टरिस्टिक शो कर रहे हो, अपना कैरेक्टर शो कर रहे हो, मेरा नहीं, ठीक है ना। तो इसके लिए परेशान मत हो, है ना, इतना ज़्यादा टेंशन ना लो, पढ़ाई पे ध्यान दो, समझ में आ रहा है कि नहीं वो इंपॉर्टेंट है। टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं यार, इतना टेंशन लेके कहाँ जाओगे, इतना एग्रेसिवनेस लेके कहाँ जाओगे, इतना एग्रेसिव होने की ज़रूरत नहीं। थोड़ा सा बीपी लो रखो, मतलब लो नहीं नॉर्मल रखो, और आराम से पढ़ाई करो, पढ़ाई को एंजॉय करो, टेंशन ना लो, ठीक है ना। तो चलो आज की क्लास यहीं पे एंड अप करते हैं, ठीक है ना। अब एक चीज आपको मैं टास्क दे देता हूं, टास्क चाहिए, टास्क चाहिए, टास्क चाहिए आप लोगों को कि नहीं बताइए? टास्क चाहिए तो एक आपको टास्क दे देता हूं जो आपको करके आना है, थोड़ा सा समझ के आना है, थोड़ा सा अच्छे से समझ के आना है ना। एक आपको टास्क दे देता हूं, बताइए करना है? ग्लोबल इज, मैंने बता दिया, जीरो पॉइंट में कन्वर्ट कर सकते हैं, समझा नहीं। <clears throat> बताइए टास्क चाहिए? जीरो स्लोप को जीरो पॉइंट पे कन्वर्ट कर सकते हैं, मतलब नहीं समझा बेटा। स्लोप को क्या, ये तो इंटरसेप्ट करके इंटरसेप्ट निकालना ना, जीरो पॉइंट पे कन्वर्ट क्या कर दोगे, कैसे करोगे जीरो पॉइंट पे? मैं मतलब नहीं समझा आपके क्वेश्चन को, नहीं समझा मैं, है ना। ये लाइन यहीं से शुरू होगी, टू वोल्ट के बाद ही करंट फ्लो होगी, ये श्योर है। तो आप जीरो पॉइंट पे कैसे कन्वर्ट कर दोगे इसको? यहाँ शिफ्ट थोड़ा कर सकते हैं बेटा, वो तो यहाँ शिफ्टेड रहता तो उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन सॉल्व होता, फिर तो एक सिंपल सा रेजिस्टेंस वाला केस आ जाता है ना, मतलब जीरो से ज़्यादा के लिए वो एक रेजिस्टेंस की तरह बिहेव करता, जीरो से कम के लिए वो ऑफ होता। यहाँ टू वोल्ट से ज़्यादा के लिए एक रेजिस्टेंस है, टू वोल्ट से कम के लिए वो ऑफ है, ठीक है। तो देखो आपको मैं एक सिंपल सा क्वेश्चन दे देता हूं, है ना, सिंपल सा क्वेश्चन, ठीक है, इक्वेशन के फॉर्म में। तो कई बार कैरेक्टरिस्टिक के फॉर्म में क्वेश्चन हो सकता है, कई बार इक्वेशन के फॉर्म में, ठीक है। तो अब देखो ध्यान से, एक यही सेम सर्किट बना लेना, ये डिवाइस और जो भी है, यही डिवाइस, ये डिवाइस है, प्लस माइनस ये आई है, है ना, ये देखो यहां से, ठीक है, ये टू किलो ओम है, ये आपका क्या है, टेन वोल्ट है, ठीक है। सो ये प्लस माइनस we है। The characteristic of this device is shown as I is equal to I is 0 for V less than 4 volt and I is equal to क्या है आपका V greater than 4 volt के लिए I क्या है आपका, आपका है आपका Point, point two five V minus point two five V minus one, ठीक है। So find out the value of I, I क्या होगा इन मिली एम्पियर, जहाँ पे ये करंट जो लिखी हुई है ये मिली एम्पियर में लिखी हुई है, current is in milli ampere, voltage is in volt, है ना, है ना। I is point two five V minus one milli ampere for V greater than four, for V less than four I is zero milli ampere. तो आई सर्किट में क्या होगी इन मिली एम्पियर, है ना। तो बेटा आप अनिल कुमार क्वेश्चन तो पूछो, आप क्वेश्चन आप कब पूछे हो, इतना सेंटी मत हो बेटा, है ना। क्वेश्चन आप पूछो, हम बताएँगे बिल्कुल, है ना। आपका यहाँ पे मैं देख रहा हूँ कोई क्वेश्चन है ही नहीं। भैरव मोंडल, लुमेश नायक, राहुल, अनंत सक्सेना, शुभम, परवेज आलम, आपका कोई क्वेश्चन ही नहीं है। और मैं ऐसा तो हूँ नहीं बेटा ज्ञानी कि आपका क्वेश्चन आपने मन में रखा और मैं जान जाऊँ, ऐसा तो नहीं हूँ बेटा मैं, है ना। तो और मैं बार-बार यहाँ पे नहीं देख रहा हूँ, जिस समय मैं देख रहा हूँ उस समय जिनके कमेंट दिख रहे हैं मैं उनके नाम ले रहा हूँ, है ना। आंसर भी जब बता रहे थे तो जिनका जिनका आंसर आ रहा था मैं उनको बता रहा था, है ना। इसमें आपका कहीं भी कमेंट नहीं है। आपने कब क्वेश्चन पूछा कि मैं देख नहीं पाया और मैं पीछे देख रहा हूँ, क्वेश्चन अगर होगा तो, तो लिखा होगा ना आपका अनिल कुमार सिंह के नाम से, तो आपका क्वेश्चन ही नहीं है, है ना। तो आप ऐसी बातें ना करें जो पब्लिक प्लेटफॉर्म पे अच्छी नहीं लगती, ठीक है ना। तो उससे आप अपनी इमेज ख़राब करते हैं, किसी और की नहीं, है ना। तो आप गाली गलौज करेंगे, ऐसे वर्ड्स यूज़ करेंगे, सो वो आपका कैरेक्टर शो करता है, किसी और का नहीं बेटा, है ना। तो आप चीज़ें पूछनी है, क्वेश्चन पूछो, यहाँ क्वेश्चन का जवाब देने के लिए मैं हूँ, है ना, इसीलिए यहाँ खड़ा हूँ, इसीलिए पढ़ा रहा हूँ, आपको समझा रहा हूँ, ठीक है ना। लेकिन ऐसी लैंग्वेज अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो वो चीज़ें एक्सेप्टेबल नहीं है, ठीक है ना, है ना। तो यहाँ आप वैसी चीज़ें मत करो जो आप बीटेक में कुछ भी कभी भी कैसे भी बात कर लेते हो ना, तो वो फ्रेंड सर्कल में ठीक लगता है, ऐसे हर जगह नहीं कि कहीं भी कुछ भी बोल दोगे आप। तो अपने बिहेवियर को थोड़ा सही रखो, है ना। ये क्वेश्चन आपको कल मुझे आंसर इसका बताना है ना, ठीक है।
ठीक है, इस क्वेश्चन का आपको आंसर कल करके लाना है, ठीक है। अनिल कुमार सिंह आप भी करके लाइएगा, ठीक है। कोई कंफ्यूजन होगी तो पूछ लीजिएगा, होमवर्क है ये आपके लिए, ठीक है। कल फिर मैं शुरू करूंगा क्या, कल मैं शुरू करूंगा आईवी कैरेक्टरिस्टिक पढ़ाना। डायोड, डायोड शुरू होगा, पहले डायोड का बेसिक बताऊंगा। Diode is a PN junction device है, पीएन जंक्शन दो पी और एन टाइप मटेरियल को मिला के बनता है। उसकी कैरेक्टरिस्टिक क्या है, उसकी आईवी कैरेक्टरिस्टिक कैसे आती है, उसके करंट इक्वेशन क्या है, है ना, वो कब फॉरवर्ड बायस होता है, कब रिवर्स बायस होता है। पहले कैरेक्टरिस्टिक को सीख लेंगे, फिर आएंगे इक्विवेलेंट सर्किट पे, इक्विवेलेंट सर्किट पे आएंगे, फिर मैं अपना मेथड आपको सिखाऊंगा कि किसी डायोड सर्किट गिवन हो तो कैसे हम गारंटी के साथ बताएंगे कि whether diode is on, whether diode is off. On है तो ऑन के सर्किट से रिप्लेस करके, ऑफ है तो ऑफ। वो न्यूमेरिकल मेरे ऊपर छोड़ दो, आप एकदम चुटकियों में करोगे। लेकिन ये बेसिक बहुत मिसिंग होता है आप लोगों का, इसीलिए मैं इस बेसिक को कवर करने की सोचा था, क्योंकि यहां से कोई क्वेश्चन आ गया एक नंबर का इक्वेशन के फॉर्म में, कैरेक्टरिस्टिक के फॉर्म में, तो मैक्सिमम में से आप में से लोग गलत करके आते हैं, मुझे पता है। एग्जाम में जल्दबाजी में गलत करके आते हैं या कुछ मिस हो जाता तो गलत करके आते हैं, और वो कुछ भी पूछ लेते हैं आपसे, कुछ भी पूछ सकते थे आपसे, है ना, कुछ भी मतलब कुछ भी। तो हम डायोड को कल एकदम शुरू करेंगे। अब डायोड में एंट्री मार चुके हो, ये दोनों कैरेक्टरिस्टिक डायोड की थी, है ना, और ये भी एक कैरेक्टरिस्टिक डायोड की है, तो हम डायोड ही पढ़ रहे हैं बेटा इनडायरेक्ट वे में, ठीक है, ठीक है। ये आप करके आना बेटा अनिल, है ना, आपको कोई दिक्कत होगी मैं डेफिनेटली आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करूंगा, टेंशन मत लो, ठीक है ना, इसीलिए हम लोग यहाँ पे खड़े हैं, ठीक है, ठीक है, ठीक है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, है ना। अनिल को आप लोग, हम, हमारी बात अनिल से हो गई है, बाकी लोग इतना परेशान ना हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। वो, हो सकता है क्वेश्चन उन्होंने पूछा हो पहले, स्किप हो गया हो, कोई टेंशन नहीं, ठीक है ना। तो कल आप पूछ लेना बेटा, कोई दिक्कत नहीं है, मैं यहीं पे हूँ। स्लोप को जीरो पॉइंट पे कैसे कन्वर्ट कर लेते भैरव मंडल, बेटा क्या कह रहे हो, है ना, नहीं कर सकते, कैसे कर लोगे, यही इक्वेशन है। ये तो स्लोप निकालने के लिए हमने यहाँ पे इंटरसेप्ट किया है ना, जीरो पॉइंट पे कैसे कन्वर्ट कर दोगे, जीरो पॉइंट पे कैसे कन्वर्ट कर दोगे, अपने से कैरेक्टरिस्टिक को शिफ्ट थोड़ा करो, ठीक है। चलो ठीक है, चलो कोई बात नहीं, टेंशन ना लो, सारे लोग एग्रेसिव ना हो, आराम से एंजॉय करें। तो आज के लेक्चर में कुछ ना कुछ आपने सीखा जरूर होगा, मैंने ट्राई किया अपना बेस्ट जो भी कि बेसिक को एकदम अच्छे से पकड़ के आपको कुछ सिखाया जाए, आपको कुछ समझाया जाए और ऐसे पॉइंट बताए जाएं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप तक कैरेक्टरिस्टिक प्लॉटिंग आपने देखा था, उस कैरेक्टरिस्टिक का मीनिंग क्या है, वो क्या बता रहा है, क्या इंफॉर्मेशन दे रहा है, वो इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करना is the application of engineering. वो अब तब आप इंजीनियर हो जब आप कॉमन सेंस यूज करके उसको इंटरप्रिट कर रहे हो, उस कैरेक्टरिस्टिक को समझ रहे हो, उसको यूज कर रहे हो, उसको बेहतरीन तरीके से अप्लाई कर रहे हो। समझ में आई बात? तो ये चीज आपको आनी चाहिए अच्छे से। ये चीज आप करोगे तो आप बहुत आगे तक जाओगे। और Analog Electronics में बहुत ज्यादा सिंपल बना दूंगा, है ना। तो यहाँ पे केवल केवीएल केसीएल के बेसिक थे कि कैसे वोल्टेज सोर्स है, कितनी रिक्वायरमेंट है। अब इस सर्किट में भी इस 5 वोल्ट को घटाते जाओ, 2 वोल्ट पे लेते आओ, करंट जीरो हो जाएगी। 2 वोल्ट से कम के लिए करंट नहीं होगी। पोलैरिटी उल्टा कर दो, करंट नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? वो ये कैरेक्टरिस्टिक बता रहा है, है ना। तो कैरेक्टरिस्टिक बहुत इंपॉर्टेंट है और यही है डायोड। इसी, इसको हटा के मैं डायोड लगा देता, इसकी पोलैरिटी बदलता, चेंज करता, कभी करंट फ्लो होती कभी नहीं होती। डिवा-, डायोड की उल्टा कर देता तो भी करंट कभी फ्लो होती कभी नहीं होती, ठीक है ना। <clears throat> चलो 6.6 मिली आंसर है क्या? कल बेटा बात करेंगे, 0.6 मिली आपका हो सकता है आंसर करेक्ट हो, मैं देख लेता हूँ। अ, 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 हो, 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 ठीक है, 4 6, नहीं बेटा 0.6 तो नहीं है आंसर। कोई बात नहीं अनिल कुमार बेटा, कोई टेंशन नहीं है ना, आराम से आराम से, है ना, कभी कभी हो जाता है, ठीक है ना। Thank you sir. Analogue बहुत इंटरेस्टिंग हो जाएगा बेटा, ये अभी शुरुआत है, अभी देखते जाओ। जब डायोड के दो दो तीन तीन चार चार डायोड के क्वेश्चन आप चुटकियों में सॉल्व करोगे ना, तो आपको लगेगा आपने बहुत कुछ सीखा है, बहुत बेहतरीन तरीके से आपको चीजें आती हैं। जब आप चुटकियों में सीखोगे, मैं बोल रहा हूं चुटकियों में। अभी तो ये मैं बेसिक इतने अच्छे लेवल पे आपका कर दे रहा हूं कि आप कुछ भी क्वेश्चन आज आप नहीं फंसने चाहिए। कुछ भी मेरा स्टूडेंट है तो क्वेश्चन आज नहीं फंसना चाहिए बेसिक में। और बहुत लोग डायोड पढ़े होंगे, आप एक कैरेक्टरिस्टिक देख के उनसे क्वेश्चन पूछना थोड़ा चेंज वेंज करके, बहुत लोग कन्विंसिंगली आंसर आपको नहीं दे पाएंगे। वो क्वेश्चन हो सकता है सॉल्व कर लें, एक सॉल्व कर लेंगे, दूसरा थोड़ा सा चेंज कर दोगे, हो सकता है फंस जाए, कन्विंसिंगली नहीं कर पाएंगे। बहुत लोग कर भी लेंगे जिनकी क्लैरिटी बहुत अच्छे लेवल की होगी, लेकिन जो थोड़ा सा वीक होगा वो फंस जाएगा। लेकिन आप नहीं फंसना चाहिए, उस वीकनेस को आपको खत्म करनी। तो चलो कल मिलेंगे और कल शुरू करेंगे डायोड इक्वेशन से, डायोड की करंट इक्वेशन और कैरेक्टरिस्टिक से, और बेहतरीन तरीके से फिनिश करेंगे। और उसमें भी इतने छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं ना, डायोड इक्वेशन, <clears throat> डायोड की कैरेक्टरिस्टिक खत्म हो जाएगी, तब शुरू होगा डायोड सर्किट्स, और वहां पे मेरे ट्रिक्स, मेरे सिंप्लीफिकेशन मेथड्स और एकदम आपको अनकन्वेंशनल अप्रोच देखने को मिलेगा, सीखने को बहुत कुछ मिलेगा, ठीक है। विकास कुमार, आपका आंसर मुझे सही लग रहा है, है ना। चलो कल मिलेंगे बेहतरीन तरीके से। इस क्वेश्चन को जाके लिंक करना इस क्वेश्चन से। और मैं आपको टास्क क्या दे रहा हूं, आप लोगों की पढ़ाई का पैटर्न एक बड़ा अच्छा होना चाहिए। क्या आप जो आज मैंने करा है इन्हीं दोनों क्वेश्चन को लेके विजुलाइज करना और सारी चीजें जो मैंने बताया उसको खुद से सोचना कि आपके क्लास में जितनी चीजें पढ़ी रिटेन कर पाए, उसके इंपॉर्टेंट पॉइंट खुद से नोट डाउन कर लेना। रोज का रोज फिनिश करना है, रोज का रोज बेहतरीन तरीके से सीखना है और फिर इस पे पाइलअप चीजें करते जाएंगे और एक से एक दूसरे को कनेक्ट करते हुए बहुत ही नेक्स्ट लेवल पे लेके जाएंगे बेहतरीन तरीके से, ठीक है। चलो फिर मिलेंगे कल, कल मिलेंगे बेहतरीन तरीके से, साढ़े छह बजे आ जाना। आधे लोग सोते रहते हैं, ऐसे काम नहीं चलेगा भाई साहब, ऐसे बिल्कुल काम नहीं चलेगा। साढ़े छह बजे मिल रहे हो ना, प्रॉमिस करके जाना और यहाँ पे थोड़ा सा अपना एनर्जी और वो सब शो करके जाना, है ना, मुझे भी अच्छा लगेगा। तो कल मिलते हैं बेहतरीन तरीके से, कल एकदम से फोड़ फाड़ देंगे, ठीक है ना। चलो, सो थैंक यू सो।